हेलो दोस्तों, मैं हूं AASHUTOSH GUPTA and welcome to our YouTube channel data tuition. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग हमारा क्लास 9 से चैप्टर नंबर 13 का एक्सरसाइज 13.3 से क्वेश्चन नंबर 4 को डिस्कस करने वाले हैं। हमारा क्वेश्चन है, a conical tent is 10 metre high and the radius of its base is 24 metre. Find part 1 slant height of the tent, part 2 cost of the canvas required to make the tent if the cost of 1 meter square canvas is rupees 70. दोस्तों क्वेश्चन बहुत इजी है। तो दोस्तों पहले पार्ट में देखिए हम लोगों को स्लैंट हाइट निकालना है और हम लोगों को स्लैंट हाइट का फॉर्मूला पता होता है आर का स्क्वायर प्लस एच का स्क्वायर, है ना, यानी रेडियस का स्क्वायर प्लस हाइट का स्क्वायर। अब आप बोलोगे कि ये फॉर्मूला कैसे बनता है, तो चलिए पहले उसे सीखते हैं, क्योंकि मैथ रटने की चीज़ नहीं समझने की चीज़ है। और मेरा मानना है कि आपको ये चीज़ पता होना चाहिए कि ये फॉर्मूला बनते कैसे हैं, है ना। तो चलिए वो बताता हूँ। देखिए ये जो कोन है, जो टेंट है, इसका रेडियस हम लोगों को कितना दिया गया है दोस्तों, तो 24 मीटर दिया गया है, है ना। और इसी टेंट का जो हम लोग का हाइट है वो आपको कितना दिया गया है दोस्तों, तो 10 मीटर दिया गया है, है ना। अब आप यहाँ पे एक चीज़ नोटिस कर पा रहे होगे, ये जो मैंने ड्रॉ किया है यहाँ से ऐसे लाइन और ये, ये, ये आपको क्या एक ट्रायंगल की तरह दिख रहा है, है ना, या दिख रहा है। दोस्तों जब भी कोई बेस पे परपेंडिकुलर खड़ा होता है तो वो 90 डिग्री का एंगल बनाता है इस तरह से, है ना। देखिए ये भी 90 डिग्री का एंगल बना रहा क्योंकि ये बेस है और ये हाइट को हम लोग परपेंडिकुलर मान लेते हैं, तो क्या ये बेस के ऊपर परपेंडिकुलर खड़ा है, इट मीन 90 डिग्री का एंगल बनेगा। और ये 90 डिग्री के सामने वाला जो साइड होता है वो हमारा हाइपोटेनियस कहलाता है, जो कि इस टेंट के हिसाब से ये क्या है हमारा स्लैंट हाइट, ये हमारा बेस होगा, ये हमारा परपेंडिकुलर होगा। तो देखिए जब भी राइट एंगल ट्रायंगल में हम लोग हाइपोटेनियस बेस परपेंडिकुलर की बात होती है तो हम लोग पाइथागोरस के थ्योरम यूज करते हैं और हम लोग को पता रहता है कि हाइपोटेनियस का स्क्वायर जो रहता है, जो कि हमारे यहाँ पे एल है, तो एल का जो स्क्वायर रहेगा वो हमारे क्या बेस के स्क्वायर जो कि यहाँ पे रेडियस है प्लस हाइट के स्क्वायर जो कि परपेंडिकुलर है बट यहाँ पे हाइट है तो हाइट के स्क्वायर के क्या सम के इक्वल हो गए, इन दोनों के सम के इक्वल के, है ना। यानी कि हाइपोटेनियस का स्क्वायर इक्वल्स टू बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर, है ना। तो हम लोग बोल सकते हैं एल का स्क्वायर प्लस आर का स्क्वायर प्लस एच का स्क्वायर। अब ये एल को यहाँ रहने देते हैं, ये वाला जो स्क्वायर है उसको इक्वल्स टू के इधर ट्रांसफर कर देते हैं तो ये रूट में चेंज हो जाएगा, तो रूट अंडर आर का स्क्वायर प्लस एच का स्क्वायर क्या हो जाएगा, हम लोग का फॉर्मूला डेवलप हो जाएगा, जो कि आप देख सकते हैं slant height equals to root under R का स्क्वायर प्लस एच का स्क्वायर। तो दोस्तों रूट को हम लोग जैसे वैसे ही रहने देते हैं और आर और एच की वैल्यू लगाते हैं। तो आर हमारा क्या है, तो 24 मीटर, ब्रैकेट क्लोज और स्क्वायर ऐड कर दिया। एच हमारा क्या है, तो 10 मीटर, लिखने के बाद ब्रैकेट क्लोज स्क्वायर ऐड कर दिया। फिर से रूट एज इट इज आ जाएगा। 24 मीटर का स्क्वायर होता है हमारा 576 मीटर स्क्वायर प्लस 10 मीटर का स्क्वायर होता है हमारा 100 मीटर स्क्वायर अब दोस्तों अगर हम लोग 576 मीटर स्क्वायर प्लस 100 मीटर स्क्वायर का सम करते हैं तो हमारा आंसर आता है 676 मीटर स्क्वायर। और ये जो 676 है वो हमारा 26 इंटू ट्वेंटी सिक्स से बनता है। तो हम लोग लिख सकते हैं root under 26 metre into 26 metre, है ना। तो यही ना हमारा होगा 26 मीटर इंटू 26 मीटर होगा हमारा 676 मीटर स्क्वायर। तो अगर हम लोग रूट से इसको हटाएंगे तो हम लोग का आंसर सिर्फ क्या आएगा, 26 मीटर, है ना दोस्तों। ये हमारा आंसर हो जाएगा। तो हमने पार्ट वन को देख लिया, अब चलिए पार्ट टू को सॉल्व करते हैं। तो दोस्तों स्लेंट हाइट ऑफ टेंट हमने निकाला था 26 मीटर, है ना। अब देखिए इसी की मदद से हम लोग निकालेंगे कॉस्ट ऑफ द कैनवस। तो दोस्तों आप कॉस्ट किसके ऊपर निकालते हो, सोचिए, बिल्कुल सही, कैनवस के ऊपर निकालोगे। अच्छा आपको फिगर में बताया है कि कैनवस कितना यूज हुआ है? नहीं बताया है। तो पहले हम लोग को क्या निकालना होगा, हमारा कैनवस कितना है, फिर ना हम उस कैनवस पे कॉस्ट निकाल पाएंगे। तो चलिए पहले हमारा काम रहेगा कैनवस को पता करना कि हमारा कितना कैनवस यूज़ हुआ है। तो दोस्तों देखिए कैनवस हमारा कहाँ लगेगा, तो इस टेंट के कर्व सरफेस एरिया पे लगेगा, है ना, ऐसे करके लगेगा, क्योंकि बेस वाले पार्ट में तो हम लोग का कैनवस लगता नहीं है। तो कर्व सरफेस अगर हम लोग निकाल लेंगे तो क्या होगा, हम लोग का टेंट का कैनवस भी पता चल जाएगा, क्योंकि जो टेंट का कर्व सरफेस एरिया होगा वही तो हम लोग का कैनवस भी होगा, है ना, सेम होगा उसका डायमेंशन। तो लिखते हैं curve surface area of tent equals to क्या होगा हमारा कैनवस, है ना। तो देखिए कैनवस की जगह हम लोग क्या लिख सकते हैं, curve surface area of tent, जो कि होता है पाई आर एल, है ना। तो देखिए पाई की वैल्यू क्या होती है, तो twenty two by seven. R हमारा क्या है दोस्तों, बोलिए 24 मीटर, बिल्कुल सही। और एल अभी जस्ट हमने निकाला 26 मीटर। दोस्तों अब अगर हम लोग 22 into twenty four into twenty six करते हैं तो हमारा आंसर आता है one three seven two eight upon seven metre square. ये हमारा क्या हो जाएगा, तो curve surface area of tent हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे हम लोग चाहें तो इसको डिवाइड कर सकते हैं, है ना, one three seven two eight को हम लोग सेवन से डिवाइड कर सकते हैं, पर यहाँ पे हम इसको डिवाइड नहीं करते हैं, इसे इसी तरह रहने देते हैं। जब हम लोग कॉस्ट निकालेंगे तो उस समय हम लोग का ये डिनोमिनेटर वाला सेवन हेल्प करेगा, ठीक है। तो वो कैसे हेल्प करेगा, तो चलिए दिखाते हैं। तो देखिए कॉस्ट ऑफ द कैनवस का फॉर्मूला क्या होता है, तो एरिया इंटू रेट होता है, एरिया इंटू रेट, है ना। तो देखिए दोस्तों एरिया भी हमने क्या निकाला, तो one three seven two eight upon seven metre square, और रेट हमारा क्या दिया हुआ है, तो रुपीज सेवेंटी, for per metre square, है ना। तो देखिए इस मीटर स्क्वायर से इस मीटर स्क्वायर को हमने कैंसिल किया, इस सेवन से इस सेवेंटी को हमने टेन टाइम्स में कैंसिल किया, तो हम लोग का बचा क्या, तो one three seven two eight into rupees ten. तो देखिए रुपीज़ तो as it is sign rupees का आ जाएगा, और one three seven two eight into ten करते हैं तो हमारा आंसर आता है one three seven two eight zero, है ना। तो दोस्तों इसी के साथ हमारे वीडियो कंप्लीट होता है। अगर आपको समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें।
तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों।
दोस्तों आप हमारे साथ चैनल में तो जुड़े ही जुड़े, साथ ही साथ सोशल मीडिया में भी जुड़ जाएं, क्योंकि हमारी कोशिश रहेगी आपके मैथ्स के डाउट्स को इसी तरह क्लियर करने की, आपके सिलेबस को टाइमली कंप्लीट करने की। और अगर आप सोशल मीडिया में जुड़ते हैं तो आपको इसी तरह के वीडियोस की लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन की अपडेट वहाँ पे मिलती रहेगी। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, फिर मिलेंगे आपसे अगले नेक्स्ट नई वीडियो में। तब तक के लिए स्टे ट्यून, स्टडी हार्ड, जय हिंद, VANDE MATRAM।